नमस्कार दोस्तों, BYJU'S IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके सामने 16 मई 2021 के दैनिक क्विज प्रस्तुत कर रहे हैं, जिसमें द हिंदू समाचार पत्र से संबंधित प्रमुख जो आर्टिकल हैं उनसे संबंधित प्रारंभिक परीक्षा के प्रश्न आपको प्रैक्टिस के लिए दिए जाएंगे। हम अपने पहले क्वेश्चन पर आते हैं। जिओलाइट के संदर्भ में निम्नलिखित कथन या कथनों में कौन सा या कौन से सही हैं। पहला पॉइंट हम देखते हैं, जिओलाइट प्राकृतिक रूप से नहीं पाए जाते बल्कि औद्योगिक रूप से बड़े पैमाने पर उत्पादित किए जाते हैं। तो ध्यान रखें, प्राकृतिक रूप से भी पाए जाते हैं और औद्योगिक रूप से इनका कृत्रिम रूप से उत्पादन भी किया जाता है। तो इसीलिए पहला पॉइंट आपका गलत है। दूसरा, जिओलाइट का उपयोग इसकी अशुद्धियों को रोकने की क्षमता का उपयोग करके आणविक छलनी के रूप में हवा से शुद्ध ऑक्सीजन बनाने के लिए किया जाता है। तो आप देखें, वर्तमान में जो ऑक्सीजन एक तरह से जो आवश्यकता पड़ रही है कोविड नाइन्टीन के समय, उसी के संबंध में एक आर्टिकल है, इसीलिए ये क्वेश्चन हमने यहाँ पर लिया है। तो दूसरा पॉइंट बिल्कुल सही है, जिओलाइट का एक बड़ा उपयोग है। हमारे चारों ओर जो हवा है उसमें से शुद्ध ऑक्सीजन को प्राप्त करने में जिओलाइट का प्रमुख रूप से उपयोग होता है। तीसरा, जिओलाइट का पुनः प्रयोज्य होते हैं। जब हम पुनः प्रयोज्य की बात करते हैं मतलब रीयूज, इनको दोबारा उपयोग किया जा सकता है, यानी एक बार अशुद्धि के लिए उपयोग किया गया है तो इसको बाद में भी उपयोग किया जा सकता है। तो तीसरा पॉइंट सही है, पहला गलत है, यानी आंसर है आपका सी। इसी के साथ साथ जिओलाइट के संबंध में एक और क्वेश्चन हम देखते हैं। जिओलाइट का उपयोग निम्नलिखित में से किसमें किया जाता है? पहला, जल मृदु कारकों में। जल में अगर हम देखें तो जल मृदु और कठोर दोनों रूप में होते हैं। तो जब हम कठोर जल की एक तरह से बात करते हैं तो उसमें हम सामान्यतः देखें कैल्शियम, मैग्नीशियम या अन्य प्रकार के एक तरह से जो तत्व हैं उसमें मिश्रित रहते हैं। तो उनको अगर एक तरह से जल से हटाया जाता है तो वो मृदु कारक या एक तरह से कह सकते हैं कि मृदु जल के रूप में बनता है। और ऐसा करने पर पानी का एक तरह से सामान्य रूप से साबुन के साथ जो उपयोग है वो आसान होता है। जल को कठोर से मृदु में परिवर्तित करने में जिओलाइट का उपयोग किया जाता है, जिससे कि कैल्शियम, मैग्नीशियम जैसे जो इसमें अशुद्धियां उनको एक तरह से अलग किया जा सके। तो जिओलाइट का जल मृदु कारक के रूप में उपयोग किया जाता है, पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। दूसरा, जल निस्पंदकों में। जल निस्पंदकों का मतलब एक तरह से वाटर फिल्टर के रूप में, तो पानी में से अशुद्धियों को निकालने में भी एज ए फिल्टर के रूप में भी जिओलाइट का उपयोग किया जाता है। गंध नियंत्रण में, यानी कहीं पर किसी भी तरह की ऑर्डर या कोई गंध है उसको नियंत्रित करने में भी जिओलाइट का उपयोग किया जाता है। और चौथा, पालतू जानवरों के अपशिष्ट के निपटान में। चारों एक तरह से यहाँ पर पॉइंट सही है क्योंकि ये जिओलाइट के अलग-अलग उपयोग हैं। तो आपका आंसर है डी, उपयुक्त सभी। जिओलाइट के संबंध में अगर हमने आपसे क्वेश्चन पूछा हुआ है तो उसका कारण यह है कि एयर इंडिया की तरफ से जिओलाइट की जो कार्गो फ्लाइट है वो शुरू कर दी गई है, यानी बाहर से एक तरह से जो जिओलाइट हम आयात करके मंगाते हैं वो एक तरह से शुरू कर दिया गया है। क्योंकि अभी हमने डिस्कस किया कि इसको ऑक्सीजन बनाने में एक तरह से प्रमुख रूप से उपयोग किया जाता है, तो इसका जो आयात है वो ऑक्सीजन प्लांट के सही रूप में चलने के लिए काफ़ी आवश्यक है। तो इसी संदर्भ में हमने जिओलाइट के लिए दो प्रश्न आपको प्री के दिए हैं। आप जिओलाइट की ध्यान रखें कि एक तरह से एल्यूमिना और सिलिका के परस्पर जुड़े टेट्राहाइड एक तरह से होते हैं और ये खास तौर पर हाइड्रेटेड एल्यूमिनो सिलिकेट खनिज हैं।
ये क्षार या क्षारी जो पृथ्वी धातु जैसे सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम के साथ साथ इनके बीच में अंतराल में फंसे हुए पानी के अणुओं के साथ एल्युमिनियम, ऑक्सीजन और सिलिकॉन तत्वों से बने हुए खुले थ्री डायमेंशनल क्रिस्टल स्ट्रक्चर वाले ठोस होते हैं। जिओलाइट अगर हम देखें तो अलग अलग क्रिस्टलीय संरचनाओं के साथ बनते हैं। इन्हें ज्वालामुखी और अवसादी दोनों चट्टानों में प्रमुख रूप से एक तरह से पाया जाता है। तो प्राकृतिक रूप से आप देखें 40 अलग अलग प्रकार के जिओलाइट होते हैं। और अगर हम यूएस जियोलॉजिकल सर्वे की बात करें तो माना जाता है कि प्रमुख रूप से जो प्राकृतिक जिओलाइट है वो चापजाइट, क्लिनोप्टोलाइट और मॉडर्नाइट है। और कृत्रिम रूप से आप देखें लगभग डेढ़ सौ जिओलाइट्स अलग अलग तरीके से बनाए जा सकते हैं। तो प्राकृतिक भी हैं और कृत्रिम दोनों रूप में एक तरह से ये पाए जाते हैं। अपने अगले प्रश्न पर आते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चीन मंगल पर सफलतापूर्वक सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला पांचवा देश है। चीन का तिरानवे रोवर अपने पहले ही प्रयास में चांद पर उतरा और तीसरा 2013 में प्रक्षेपित भारत का मंगलयान अपने पहले ही प्रयास में मंगल की सतह पर उतरा। इस क्वेश्चन को हल करने के पहले आप कुछ पॉइंट्स को जरा देखें। देखिए, अगर हम चीन की बात करें तो चीन का जो रोवर है वो मंगल की सतह पर उसने सफलतापूर्वक एक तरह से अपने जो रोवर है उसको उतारा है और अमेरिका के बाद ये दूसरा देश है। तो देखिए, सॉफ्ट लैंडिंग का मतलब होता है कि मंगल की सतह पर जो भी एक तरह से रोवर उतर रहा है वो सुरक्षित उतर जाए, ऐसा ना हो कि वो टकरा कर वहां पर नष्ट हो जाए। तो अगर सुरक्षित उतरता है तो उसको हम सॉफ्ट लैंडिंग कहते हैं। तो अमेरिका के बाद एक तरह से मंगल ग्रह पर चीन दूसरा एक तरह से सॉफ्ट लैंडिंग कराने वाला यहाँ पर देश है। और ध्यान रखें, चीन में एक फायर गॉड या अग्नि देवता के रूप में एक नाम लिया जाता है जुरोंग। तो जुरोंग नाम का ये रोवर है जो चीन के तियानवेन वन मिशन के द्वारा एक तरह से यहाँ पर उतारा गया है मंगल ग्रह की सतह पर। इसे लॉन्च किया गया था पिछले वर्ष जुलाई 2020 में। जुरोंग रोवर अगर हम देखें तो मंगल के उस क्षेत्र पर उतरा है जिसका नाम यूटोपिया प्लेनेटिया है। इसी के साथ साथ अगर हम परसेवेरेंस यान की बात करें तो ये भी एक तरह का रोवर है जो मंगल की सतह पर वर्तमान में गति कर रहा है और ये मार्स 2020 जो नासा का मिशन है उसके अंतर्गत एक तरह से जेजरो क्रेटर का पता लगाने के लिए मंगल ग्रह पर भेजा गया है। 18 फरवरी 2021 को मंगल ग्रह पर यह सफलतापूर्वक उतर चुका है। परसेवेरेंस किसका है ये? नासा के द्वारा एक तरह से मार्स 2020 मिशन के अंतर्गत छोड़ा गया है। इसी परसेवेरेंस के साथ में देखें तो एक हेलीकॉप्टर है जो सोलर हेलीकॉप्टर यानी सौर ऊर्जा से संचालित होता है, इंजेनिटी नाम का, वो भी इससे साथ में जोड़ा गया है। और इस हेलीकॉप्टर ने अपनी पहली टेक ऑफ 19 अप्रैल 2021 को पूरी की। तो किसी भी दूसरे ग्रह पर यानी पृथ्वी से अलग किसी ग्रह पर इस तरह की संचालित उड़ान को एक तरह से पहली बार किया गया है। किसके द्वारा? हेलीकॉप्टर इंजेनिटी। कहां पर? मंगल ग्रह पर। यह परसेवेरेंस के साथ ही एक तरह से मंगल ग्रह की सतह पर उतरा हुआ है। अब इन पॉइंट्स को अगर हम देखें तो इसके आधार पर आप क्वेश्चन देखें कि मंगल पर सफलतापूर्वक सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला पांचवा नहीं दूसरा देश है, यानी अमेरिका के बाद। अगर हम पांच देशों की बात करें जिन्होंने अपने ऑर्बिटर को, जो मंगल के चारों ओर एक तरह से कक्षा में चक्कर लगाते हुए मंगल का अध्ययन कर सकते हैं, तो उस कैटेगरी में हम देखें अब तक पांच देश हैं, जिसमें संयुक्त राज्य अमेरिका शामिल है, रूस शामिल है, भारत शामिल है। ध्यान रखें, भारत पहला देश था जिसने अपने पहले ही एक तरह से प्रयास में मंगल की कक्षा में सफलतापूर्वक अपना जो मंगलयान है उसको पहुंचाया था। और दूसरा एक तरह से देश बन गया है यूएई, क्योंकि यूएई ने अपना जो होप नाम का एक प्रोब है उसको सफलतापूर्वक पहली बार में ही मंगल की कक्षा में प्रक्षेपित कर लिया, जैसा कि भारत कर चुका है। और इसके अलावा चीन भी ये काम कर चुका है। तो पांच देश हैं जिन्होंने मंगल की कक्षा में अपने यान भेजे हैं। और मंगल पर लैंड कराने की बात करें, सॉफ्ट लैंडिंग, तो ये कराने वाला अमेरिका के बाद चीन दूसरा देश है। तो यहां पर आप देखें पहला पॉइंट आपका गलत है। दूसरा, चीन का तिरानवे रोवर अपने पहले ही प्रयास में चांद पर उतरा। यहाँ पर अगर हम चांद की सतह पर रोवर की बात करें तो ये बेसिकली यूतू नाम का है, न कि एक तरह से तिरानवे नाम का है। और जो मिशन था, अगर हम मिशन की बात करें तो ये मिशन एक तरह से जो चीन के द्वारा लॉन्च किया गया था वो था चांग ई थ्री। तो मिशन कौन सा था? चांग ई थ्री। और इसमें जो रोवर चंद्रमा पर उतारा गया उसका नाम था यूतू, वाई यू टी यू। तो यूतू नाम का एक तरह से जो रोवर है वो चांद पर उतारा था चीन के द्वारा, न कि तिरानवे। और ये 2013 की घटना है, तो इसीलिए ध्यान रखें दूसरा पॉइंट भी यहाँ पर गलत है। तीसरा, 2013 में प्रक्षेपित भारत का मंगलयान अपने पहले ही प्रयास में मंगल की सतह पर उतरा। तो देखिए, मंगल की सतह पर नहीं उतरा था, मंगल की कक्षा में प्रवेश करके मंगल की तस्वीरें लेकर मंगल का जो अध्ययन है वो किया था। तो हमने कोई एक लैंडर या रोवर वहां पर नहीं भेजा था। हमने 2013 में प्रक्षेपित किया था मंगलयान, ये सही स्टेटमेंट जरूर है, लेकिन यहां पर हमने सतह पर उतारा था, ये गलत है। तो आंसर है आपका डी, 1 2 3 तीनों असत्य हैं। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, नासा का परसेवेरेंस रोवर किससे संबंधित है? अभी हमने देखा कि ये एक तरह से आपका मंगल की सतह पर वर्तमान में एक तरह से एक्टिव रूप में काम कर रहा है। और इसी के साथ में इंजेन्युटी नाम का एक जो हेलीकॉप्टर है वो भी साथ में है, जो सौर ऊर्जा से संचालित होता है। तो नासा का परसेवेरेंस रोवर कहां पर? मंगल ग्रह पर संचालित किया जा रहा है। इस क्वेश्चन को हमने इसलिए लिया था क्योंकि मंगल पर चीन के द्वारा अपना जो रोवर है उसको एक तरह से स्थापित कर दिया गया है और नाम क्या है इसका? जुरोंग। तो जुरोंग यहाँ पर स्थापित हो चुका है। इसी संबंध में हमने आपको प्री का क्वेश्चन दिया था। इसी के साथ साथ आप देखें जो हमने चंद्रमा की 2013 की न्यूज़ की बात करी वो भी यहाँ पर एक तरह से आपका इस आर्टिकल में दिया है। तो आप ध्यान रखें कि चांग थ्री के द्वारा हमने जो चीन की बात करी थी, अपना रोवर उसने यूतू नाम से चंद्रमा की सतह पर उतारा था। डेली क्विज के अपने दूसरे भाग में आते हैं जिसमें हम विगत वर्षों में UPSC के द्वारा पूछे गए जो प्रश्न हैं उनको यहाँ पर आपकी प्रैक्टिस के लिए देते हैं। आज हम देखें तो 2016 में UPSC के द्वारा पूछा गया प्री का प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सरकार की एक योजना उदय का उद्देश्य है? उदय योजना के संबंध में आप पहले इसकी फुल फॉर्म ध्यान रखें, उज्जवल डिस्कॉम एश्योरेंस योजना। देखिए डिस्कॉम का मतलब क्या है? डिस्कॉम मतलब डिस्ट्रीब्यूटर कंपनीज। तो डिस्कॉम मतलब एक तरह से वितरण कंपनियां, किसकी? बिजली वितरण की कंपनियां। अगर आप इसकी फुल फॉर्म ध्यान रखें तो आप आंसर यहां से निकाल सकते हैं। आप देखिए बिजली वितरण कंपनियों के बारे में केवल यहां पर ऑप्शन डी में दिया गया है और यही आपका सही आंसर है। उदय योजना, उज्जवल डिस्कॉम एश्योरेंस योजना, ये बिजली वितरण कंपनियों की वित्तीय स्थिति को सुधारने और उनके पुनरुद्धार के संबंध में है। तो आंसर आपका डी।
डेली क्विज के अपने तीसरे भाग में आते हैं हम, जहां पर हम आज का जो प्रमुख तथ्य होता है उसको डिस्कस करते हैं। और आज हम चक्रवातों में जो नाम एक तरह से रखे जाते हैं उनके संबंध में यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं, क्योंकि आप सभी जान रहे हैं कि केरल, कर्नाटक, एक तरह से आप कह सकते हैं अरब सागर में एक जो चक्रवात बना हुआ है ताउक्ते या ताउते जिसे आप बोलिए, क्योंकि म्यांमार के द्वारा ये नाम रखा गया है, तो उसके कारण एक तरह से स्थिति काफी गंभीर मानी जा रही है और माना जा रहा है कि अंतिम रूप में यह गुजरात के तट पर जाकर टकराएगा। तो चक्रवातों के जो नाम रखे जाते हैं उसके संबंध में हम यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं। चक्रवातों की जब हम नाम करते हैं तो देशों को नाम रखते हुए कुछ नियमों का पालन करना होता है, यानी कुछ दिशा निर्देश हैं जिसके अंतर्गत नाम दिए जाते हैं। नामों को अंतिम रूप देता है उष्णकटिबंधीय चक्रवातों पर बना हुआ एक पैनल पीटीसी, यानी एक तरह से पैनल ऑन ट्रॉपिकल साइक्लोन। तो पीटीसी के द्वारा अंतिम स्वीकृति दी जाती है। चक्रवात का कोई भी देश अगर नाम देता है तो क्या-क्या शर्तें हैं जिसका पालन करते हुए उसे नाम देना होता है। पहला आप देखें तो यहाँ पर एक तरह से पहली स्थिति यह है, जो नाम दिया जाए वो राजनीति, धार्मिक विश्वास, संस्कृति या लिंग विभेद के साथ में न जुड़ा हो, इस तरह की स्थितियों को वो न दर्शाता हो, तो नाम ऐसा होना चाहिए। नाम इस तरह से चुना जाना चाहिए कि विश्व में किसी भी जनसंख्या समूह को उस नाम से कोई आपत्ति ना हो, क्योंकि उनकी कोई भी धार्मिक, राजनीतिक या सांस्कृतिक जो भावनाएं हैं उसको ठेस न पहुंचे। यानी कोई भी देश दूसरे देश में किसी भी, मान लीजिए कोई नाम है जिसका बहुत ज़्यादा विरोध होता है, तो वैसा नाम एक तरह से वो सुझाव में नहीं दे सकता है, तो ये ध्यान रखना है। स्वभाव से बहुत ही कठोर और क्रूर नाम नहीं होना चाहिए, ऐसा नाम ना हो कि जो बहुत क्रूर या कठोर प्रतीत होता हो। नाम का उच्चारण एक तरह से आसान हो और किसी भी सदस्य के लिए आपत्तिजनक नहीं होना चाहिए। अधिकतम आठ अक्षरों की एक तरह से लंबाई हो सकती है जो भी नाम दिया जाएगा, और जो भी एक तरह से नाम दिया जाएगा इसके उच्चारण और आवाज के साथ प्रदान किया जाना चाहिए। मतलब कैसे इसको उच्चारित करना है और बोलते समय किस तरह का साउंड उत्पन्न होता है, यानी जो इसका प्रोनाउंसिएशन है, उच्चारण है, उसके संबंध में डिटेल देना होता है। और उत्तरी हिंद महासागर में जो भी उष्णकटिबंधीय चक्रवात होते हैं उनके नाम दोहराए नहीं जाएंगे। उत्तरी हिंद महासागर का मतलब अरब सागर और बंगाल की खाड़ी में बनने वाले चक्रवात। एक बार उपयोग करने के बाद या फिर से उपयोग नहीं किया जाता है, इसीलिए नाम हमेशा नया होना चाहिए। देखिए ये इसलिए है कि मान लीजिए कोई चक्रवाती तूफान का नाम दिया गया और उसके कारण मान लीजिए बहुत तबाही हुई, तो दोबारा उस नाम का उपयोग नहीं किया जाएगा, क्योंकि उस नाम के जो चक्रवात है उसने काफी बड़ी तबाही मचाई थी, इसीलिए नाम को दोबारा रिपीट नहीं किया जाता है। तो ये सामान्य रूप से एक परंपरा रहती है। अगर हम उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की बात करें तो इनके नाम करने के लिए जो प्रमुख एक तरह से व्यवस्था है वो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, साथ ही साथ संयुक्त राष्ट्र का जो संगठन है Economic and Social Commission for Asia Pacific, Economic and Social Commission on Asia Pacific, इसकी बैठक 2000 में ओमान के शहर मस्कट में हुई थी। इसी बैठक में बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में उष्णकटिबंधीय जो चक्रवात होते हैं उनकी नाम देने के लिए मूल रूप से सहमति बनी। और आगे चलकर सितंबर 2004 से यहाँ पर जो भी चक्रवात है उनके नाम देने की परंपरा शुरू की गई। पहले इसमें आठ देश शामिल थे, बाद में पांच और देश शामिल हो गए, तो वर्तमान में तेरह देश हैं उनके द्वारा नाम दिए जाते हैं। और सभी देशों से कहा जाता है कि वो तेरह अलग-अलग नाम का सुझाव दें। यानी आप देखें कुल मिलाकर एक सौ साठ जो नाइन नाम है वो वर्तमान में है और उनका क्रम से उपयोग किया जाता है। ये 169 जो नाम है इन्हीं का एक तरह से उपयोग किया जाता है बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में जो भी चक्रवात अभी आ रहे होते हैं या भविष्य में आएंगे उनके नाम देने के लिए। और इसे एक तरह से देते समय ये ध्यान रखा जाता है कि ये निर्धारित करने में प्रमुख रूप से रीजनल स्पेशलाइज्ड मेट्रोलॉजिकल सेंटर यानी आरएसएमसी कहाँ का, दिल्ली का, जो उत्तरी हिंद महासागर के लिए एक तरह से उत्तरदायी है, उसके द्वारा प्रमुख रूप से निर्णय किया जाता है। तो दिल्ली में एक तरह से जो आरएसएमसी का हेडक्वार्टर है वो एक तरह से निर्धारित करता है कि जो भी उत्तरी हिंद महासागर में यानी बंगाली खाड़ी और अरब सागर में चक्रवात के नाम क्या होंगे। और अंतिम रूप में ये जो नाम है उनके सुझाव देशों के द्वारा ही दिए जाते हैं। अब अगर आप यहाँ पर देखें तो ये लिस्ट आप देखें, आपको पूरी लिस्ट याद करने की जरूरत नहीं है, बस आप समझ लीजिए। जैसे यहाँ पर देशों की देखिए लिस्ट दी गई है, यानी Bangladesh, India, Iran, Maldives, Myanmar, Oman, Pakistan, Qatar और सऊदी अरेबिया। और बचे हुए आपके कितने देश हैं और चार, Sri Lanka, Thailand, United Arab Emirates और यमन। तो आप देखें यहाँ पर लिस्ट में सबसे पहले बांग्लादेश है, तो बांग्लादेश के द्वारा जो निसर्ग नाम दिया गया था वहां से शुरुआत हुई थी। उसके बाद देखिए भारत का गति, ईरान ने निवार नाम दिया था, मालदीव्स ने बुरेवी नाम दिया था, और अभी आप देखिए जो इस समय अरब सागर में आया हुआ है तौकते या जिसे ताउते कहा जाता है, ये म्यांमार के द्वारा नाम दिया गया है। अब इसके बाद जो भी चक्रवात आएगा चाहे अरब सागर में या बंगाल की खाड़ी में, उसको ओमान के द्वारा नाम दे दिया गया है क्या, यास। आगे चलकर पाकिस्तान की तरफ से गुलाब नाम, कतर की तरफ से शाहीन। तो इसी क्रम में एक तरह से बांग्लादेश से शुरुआत होती है और अंतिम रूप में कहां तक, यमन तक। और जो पहले कॉलम में नाम होते हैं वो क्रम से लिए जाते हैं, पहला कॉलम खत्म, फिर दूसरे वाले कॉलम पर, फिर तीसरे, फिर चौथे, इसी तरह से तेरह कॉलम है। तो अलग-अलग जो देश है उनके द्वारा जो दिए गए हैं नाम वो क्रम से उपयोग किए जाते हैं, रिपीट यहां पर नहीं होता है, ये आप ध्यान रखें। पैनल के सदस्यों का नाम जो है वो एक तरह से अल्फाबेटिकल लिया जाता है। जैसे आप देखें बांग्लादेश सबसे पहले, बी सबसे पहले शुरुआत होती है, और नामों का उपयोग क्रमिक रूप से कॉलम के अनुसार किया जाता है, यानी कॉलम में नीचे की ओर आते हैं, एक कॉलम खत्म फिर दूसरे कॉलम का उपयोग किया जाता है। जैसा अभी हमने डिस्कस किया कि उत्तरी हिंद महासागर में जो नाम चक्रवातों के होते हैं उनको रिपीट नहीं किया जाता है। और एक बात ध्यान रखें कि अगर दक्षिणी चीन सागर में कोई उष्णकटिबंधीय चक्रवात बना है और वो थाईलैंड को पार करके मान लीजिए एक तरह से बंगाल की खाड़ी में पहुंचता है, तो उष्णकटिबंधीय चक्रवात का जो रूप बंगाली खाड़ी में आता है तो उसका नाम नहीं बदलता है, यानी जो नाम दक्षिणी चीन सागर में रहेगा वही एक तरह से हो जाता है कहां पर, बंगाल की खाड़ी में, अगर वो थाईलैंड को पार करके हिंद महासागर में प्रवेश करता है। ये हमारा 16 मई 2021।
का डेली क्विज था। आने वाले दिनों में अन्य दिनों के डेली क्विज हम आपको इसी तरह से प्रस्तुत करते रहेंगे। BYJU'S IAS Hindi को आप बहुत पसंद कर रहे हैं। अधिक से अधिक संख्या में लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।